ये वीडियो शुरू करने से पहले कुछ आ, बात आपको बोलना है। ये जो winding temperature और oil temperature कैसे मेज़र होते हैं उसके ऊपर ये ब्रीफ डिस्क्रिप्शन आपको देना चाहते हैं। ट्रांसफार्मर कंपनी जो होता है, एक्चुअली जो कंपनी ट्रांसफार्मर मैन्युफैक्चर करते हैं, ट्रांसफार्मर का जो ये टैंक होता है उसके अंदर ऑयल रहता है, हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें winding भी रहता है। ये कंपनी वाला क्या करता है, ये winding के पास एक sensing bulb रख देते हैं, मगर ये sensing bulb totally oil immersed होता है और ये sensing bulb के अंदर एक लिक्विड और गैस फील्ड रहता है, आइदर लिक्विड और गैस फील्ड होता है, ठीक है। और winding के पास ये होने के कारण एक हीट तो जनरेट होगा ही ना। ये हीट क्या करते हैं, उसको जो वो जो sensing bulb उसके अंदर जो लिक्विड और गैस होता है वो सेंस कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं winding के पास। ट्रांसफार्मर का winding रहता है और winding के अंदर winding के अंदर से जो करंट फ्लो होता है उसको मेज़र करने के लिए एक सीटी अलग से रहता है। ये सीटी क्या करते हैं, जो टोटल जो करंट इसमें फ्लो होता है उसको मेज़र करेंगे और उसके करस्पॉन्डिंग से एक हीटिंग सिग्नल जनरेट होगा। वो हीटिंग सिग्नल क्या होगा, वो हीटिंग सिग्नल हीटिंग रजिस्टर में सेंड कर दिया जाता है, ठीक है। वो सीटी जो हमने बोला, सीटी के लास्ट में ये हीटिंग रजिस्टर लगा रहता है, उसको ये ट्रांसफ़र किया जाता है। वो हीटिंग रजिस्टर क्या करते हैं, ये according to load current corresponding से एक टेम्परेचर इन इंडिकेट करते हैं। वो ही हम लोग देखते हैं winding temperature के इंडिकेटर के द्वारा हम लोग देखते हैं। ये एक मैंने बोल दिया, एक sensing bulb जो रहता है उसके द्वारा एक, और ये जो करंट ट्रांसफार्मर रहता है, ये दोनों मिला के एक winding temperature हम लोग को दिखाए जाते हैं, ठीक है। तो और एक चीज़ आपको बोलना चाहते हैं, इसके साथ साथ एक बर्डन ट्यूब भी रहता है इसमें करंट और इसके साथ एक कनेक्ट रहता है, और ये बर्डन ट्यूब के अंदर भी फ्लूइड रहता है। ये फ्लूइड क्या करते हैं, ये जो हम टेम्परेचर जो गेज होता है उसके साथ ये कनेक्टेड होता है, और जितने ये टेम्परेचर वेरिएशन होगा एक पॉइंटर इसमें कनेक्टेड है, ये पॉइंटर वो जो डायल गेज रहता है उसमें इंडिकेट करेंगे। मॉडर्न जो टेक्निक अभी यूज़ होता है उसमें wti के साथ साथ एक थर्मिस्टर और आर टी डी जिसको हम रजिस्टर्ड टेम्परेचर डिटेक्टर बोला जाता है, ये हाई एक्यूरेसी और फास्टर रिस्पॉन्स के लिए यूज़ होता है। तो जो भी हो, अभी मैं ये प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं कैसे होता है, तो ये वीडियो आप देखिए। ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है मगर ज़रूर देखिए, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम sanjib है और मेरे चैनल में आप सभी को स्वागत है।
आज टेम्परेचर इंडिकेटर के ऊपर एक वीडियो लेकर आए हैं, तो आपको दिखाते हैं डिटेल्स। एक्चुअली देखिए, आ, मेरे सामने ये thirty one point five M B एक ट्रांसफार्मर है, इसमें तीनों इंडिकेटर है। अभी बहुत साउंड हो रहा है, तो ये वाला देखिए winding temperature indicator और ये भी W T I winding temperature indicator, और इधर एक गेज है, ये oil temperature indicator, इसमें तीनों है। और चलते हैं पास में, आपको दिखाते हैं, उसमें दोनों है। ऐसा क्यों, उसके कारण क्या है, सब कुछ आपको दिखाता है। ये six point three M B transformer, सब कुछ आपको क्लियर कर देंगे आज। अब देखिए इसमें दोनों है, इसमें एक ये oil temperature indicator है और ये डब्ल्यू टी आई है। किस लिए आ, ये छोटा ट्रांसफार्मर दोनों रहते हैं और बड़ा ट्रांसफार्मर तीनों रहते हैं, इसका कारण आपको दिखाते हैं। चलिए, एक्चुअली ये जो टेम्परेचर लेते हैं हम, तो कैसे लेते हैं आपको दिखाते हैं। अब देखिए, ये हम ये वेक्टर ग्रुप और डायग्राम इधर आपको देखने को मिलेगा। ये एच बी साइड है, एच बी साइड और एल बी साइड का जो वेक्टर ग्रुप है देखिए, ये सिक्स पॉइंट, ये डेल्टा साइड है, primary side H B side, और और ट्रांसफार्मर का जो सेकेंडरी साइड एल बी side है स्टार कनेक्टेड। तो ये वाला ये H B side delta connected है। इसमें देखिए कोई भी सिटी का कनेक्शन इसमें नहीं है, ठीक है, इसमें कोई भी सिटी का कनेक्शन नहीं है। इसमें एक ओनली एल बी साइड जो है, इसमें देखिए एक सिटी दिखा रहा है सेकेंडरी साइड में, किसमें न्यूट्रल के साथ एक कनेक्शन है और इसमें एक फेस के साथ कनेक्शन है। टू डब्ल्यू मतलब सेकेंडरी साइड और डब्ल्यू मतलब red yellow blue, blue phase के साथ एक सिटी का कनेक्शन है, ठीक है। तो एल बी साइड के साथ ये कनेक्टेड है, एक न्यूट्रल के साथ और एक इसके साथ। इसीलिए ये फेस के साथ जो ये सिटी कनेक्टेड है, इसके लिए आपको जो डब्ल्यू टू एक मिलता है वो भी ये सिटी के द्वारा हम लेते हैं। कैसे लेते हैं आपको, कैसे हम लेते हैं उसको आपको दिखाते हैं। इधर देखिए डब्ल्यू टी आई सिटी कहाँ पर है, W S one W S two, आपको मैंने दिखा दिया W S one W S two, ये सिटी का जो सेकेंडरी साइड है वो है एस वन एस टू, ठीक है। और एक है neutral C T two N S one three two N S. अच्छा, न्यूट्रल सिटी के साथ क्या है देखिए, न्यूट्रल सिटी के साथ ये तीनों टर्मिनल वाला सिटी है, वो अलग चीज़ है। ये न्यूट्रल सिटी के लिए एक सिटी थकता है रहता है और डब्ल्यू डब्ल्यू टी एक सिटी रहता है। मेनली ये छोटा वाला ट्रांसफार्मर, इसीलिए इसमें डब्ल्यू टी आई के लिए एक कहाँ पर ये कनेक्शन होता है वो भी दिखाएंगे। और ये देखिए सेकेंडरी साइड में रेड ब्लू फेस के साथ एक सिटी है। तो चलिए प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं। इसमें सेकेंडरी साइड कहाँ पर है, ये वाला ये सेकेंडरी साइड है, इलेवन की साइड। ब्लू वाला कहाँ पर है वो आपको दिखाते हैं, सिटी कहाँ पर रहता है, ठीक है। तो टारेट के साथ ये करंट ट्रांसफार्मर लगा रहता है, तो टारेट किसको बोला जाता है वो भी आपको दिखाएंगे, ठीक है।
ब्लू वाला एक्चुअली उधर है, इधर ही देखने को आपको मिलेगा। ब्लू ब्लू फेस के साथ एक सिटी रहता है, ठीक है। इधर से तो ठीक ठाक देख नहीं पाएंगे तो भी ट्राई करते हैं, ठीक है। हम ठीक से दिखा नहीं सकते आपको, दूसरा ट्रांसफार्मर के लिए ट्राई करते हैं। तो इसमें जो एल वी साइड है, एल वी मतलब ब्लू फेस है इधर, इसके साथ ये नीचे एक करंट ट्रांसफार्मर का एक टर्मिनल श्योरली इसमें आएगा, आपको दिखाते हैं। देखिए ये जो ट्यूब होता है ना, ये ट्यूब इसमें दोनों है, एक ओ टी आई के लिए है और एक wti के लिए, ठीक है, इसीलिए दोनों वायर, और ये दोनों इधर आए हैं देखिए, ठीक है। और इसके बाद अब देखिए ये हम ओपन नहीं कर सकते, हम अब मेरे पास अभी तो कुछ भी नहीं है। देखिए वो वाला एक देखिए, और इधर दूसरा है, ठीक है, इधर पे भी एक है, एक wti के साथ कनेक्शन है और एक ओ टी आई के लिए। और wti एक ही क्यों है आपको मैंने दिखा दिया। एल बी ब्लू फेस के साथ जो सिटी कनेक्टेड है उसके लिए एक है। और चलिए इसको तीनों क्यों है वो भी आपको दिखाते हैं। अब तो समझ ही गए हैं तीनों क्यों है, एक oil temperature के लिए और दोनों wti. तो चलिए वेक्टर ग्रुप के साथ इसमें है, आपको दिखाते हैं। देखिए न्यूट्रल के साथ एक सिटी है, ठीक है, ये न्यूट्रल न्यूट्रल के साथ, और इसका जो ड्राइंग देखिए Y N D one, primary side star connected है और सेकेंडरी साइड जो है ये डेल्टा कनेक्टेड है। तो प्राइमरी साइड मतलब वन के वन इसमें डिनोट होता है प्राइमरी से। न्यूट्रल देखिए, न्यूट्रल के साथ एक कनेक्टेड है सिटी, वो एन सी टी है। और किसके साथ ये सिटी कनेक्टेड है, और देखिए इधर वाई फेस के साथ एक कनेक्टेड है। वाई फेस मतलब एच बी साइड का जो वाई फेस, इसके साथ एक कनेक्टेड है सिटी, ये मतलब ये एक wti सिटी है, ठीक है। और सेकेंडरी साइड के एक एल वी के लिए एक सिटी है। तो दोनों क्या क्या होगा इसमें, ये वाई फेस के लिए वाई फेस प्राइमरी साइड में है और सेकेंडरी साइड में भी एक सेकंड टू ऐसे टू करके सेकेंडरी साइड, उसमें भी वाई फेस में ही एक सिटी है। दोनों तीनों सिटी हो गया, एक प्राइमरी साइड के लिए वाई फेस के साथ कनेक्टेड है और दूसरा वाई फेस एलवी साइड के साथ भी कनेक्टेड है। तो कैसे ये कनेक्ट होता है वो भी आपको दिखाएंगे। तो चलिए पास में और एक ट्रांसफार्मर है, उसके ऊपर हम दिखते दे, दिखाते हैं आपको।
ज़्यादा ऊपर तो हम नहीं उठेंगे, तो आपको नीचे से दिखाते हैं। चालू ये ट्रांसफार्मर है। अब देखिए ये वाला एक ट्यूब आपको दिखाते हैं। चलिए ये वाला एक ट्यूब जो है, आप देखिए ये वाला ये वाला जो ट्यूब है आपको दिखाते हैं, ये ट्रांसफार्मर के ऊपर के साथ फिटिंग है, देखिए, ठीक है। उधर से एक ट्यूब, ये फ्लेक्सिबल ट्यूब नीचे आए हैं, आपको तो मैंने दिखा दिया, ये वाला एक और ये वाला एक, दोनों टोटल टू नंबर्स इसमें कनेक्टेड हुआ है, देखिए दोनों, ठीक है। तो इसमें तो दोनों है, आपको तो मैंने दिखा दिया, और एक भी दिखाते हैं, देखिए दोनों मीटर है इसमें, ठीक है। वो वाला जो दिखाया वो एक O T I के लिए है। O T I actually transformer के टॉप कवर के साथ वो कनेक्टेड है, आपको मैंने ये दिखा दिया। ये वाला जो है आप देखिए, ये W T I के लिए डायरेक्टली एक सेंसर बल्ब रहता है उसमें और transformer tank के अंदर चला गया, ज़्यादा नहीं, और उसके साथ एक सेंसर बल्ब और कैपिलरी ट्यूब ऐसा रहता है। और O T I के लिए कोई भी सीटी ऐसा नहीं रहता है, W T I के लिए सीटी रहता है, ठीक है। तो वो O T I direct इधर चला जाते हैं और W T I के लिए सीटी अलग से रहता है, क्योंकि आपको जो ये मैंने आपको दिखा दिया, ये जो है ये oil temperature, ये oil temperature आपको दिखाते हैं, टेम्परेचर कितना करंट शो कर रहा है, ठीक है। करंट टेम्परेचर कितना शो कर रहा है वो डायरेक्टली ट्रांसफार्मर से ये टेम्परेचर सेंसर बल्ब द्वारा और कैपिलरी ट्यूब द्वारा इसमें आते हैं, ठीक है। इसीलिए ये जो टेम्परेचर अभी शो कर रहा है। और एक चीज़ दिखाते हैं, इसमें देखिए इस साइड में, इस साइड में कुछ दिखा रहा है, ये वाला जो इंडिकेशन कर रहा है, ये अभी फ्रेश फ्रेश फ्रेशली आपको बोल रहा हूँ मैं, ये काला जो इंडिकेटर है वो करंट क्या हुआ oil temperature है वो दिखा रहा है, और रेड वाला कितना हुआ है, मैक्सिमम टेम्परेचर कितना आए हैं, ये इंडिकेशन कर सकते करते हैं। इसमें भी एक W T I कितना अभी करंट टेम्परेचर ब्लैक पॉइंटर दिखा रहा है और रेड হচ্ছে मैक्सिमम कितना हुआ था ऐसा दिखा रहा है। और इसके साथ देखिए और एक छोटा वाला है, ये देखिए, ये देखिए ये अलार्म जो दिख रहा है, ये अलार्म हम इधर से मैक्सिमम अलार्म सेट कर सकते हैं टेम्परेचर के लिए। और ट्रिपिंग इधर है, नीचे है, देखिए एक छोटा वाला टेम्परेचर लिखा है, आपको मैंने दिखा नहीं सकते ठीक से। इधर देखिए नीचे ये जो ब्लैक वाला जो पॉइंटर का जो एंड पोर्शन है इसके नीचे है ट्रिपिंग सेटिंग करने के लिए, ठीक है। एक अलार्म और एक ट्रिपिंग हम इधर से सेट कर सकते हैं। और एक चीज़ आपको दिखाता है, वो मैंने नहीं बताया आपको, W T I के लिए जो सीटी होता है, देखिए इधर जो प्लेट है इसमें अब देखिए ये temperature D Y N delta side है प्राइमरी, एच बी साइड, और स्टार साइड है न्यूट्रल, स्टार सेकेंडरी साइड है स्टार। देखिए प्राइमरी साइड में सिटी कहाँ पर है, डब्ल्यू टी आई सिटी। देखिए ये वाला एक डब्ल्यू टी आई सिटी है प्राइमरी साइड रेड फेस के साथ, ठीक है, रेड फेस के साथ एक सिटी है, इसके लिए एक डब्ल्यू टी आई सिटी, और एल बी साइड के लिए एक डब्ल्यू टी आई सिटी रहना तो चाहिए, मगर ये छोटा ट्रांसफार्मर है इसीलिए इस साइड में नहीं है। ओनली एक W T I C T for temperature measurement only in H V side, L V side में कुछ भी नहीं है, ठीक है। और इसका सिटी आपको दिखाते हैं कैसे कनेक्ट किया जाता है डब्ल्यू टी आई सिटी। ये देखिए डब्ल्यू टी आई सिटी कहाँ पर है, टैरेट के साथ H V side red face blue face के साथ कनेक्टेड है, ठीक है, ब्लू फेस के साथ कनेक्टेड है। तो ब्लू फेस हम पहले देखते हैं प्राइमरी साइड कहाँ पर है। प्राइमरी साइड इस साइड है, आपको दिखाते हैं, प्राइमरी साइड इस साइड में है। तो रेड फेस क्या है, रेड फेस उस साइड में है। तो चलिए रेड फेस आपको दिखाते हैं। इधर और भी सिटी है मगर रेड फेस के साथ क्या है देखिए, वो वाला एक सिटी है देखिए, ठीक है। ये टैरेट के साथ ये एक सिटी कनेक्टेड है, आपको मैंने पहले बताया वो वाला जो है वो एक सिटी है डब्ल्यू टी आई सिटी। उसके साथ ये जो टेम्परेचर इंडिकेटर डब्ल्यू टी है वो कनेक्टेड है। एक्चुअली उधर सिटी का जो सेकेंडरी साइड है वो सिटी का सेकेंडरी इधर ये जो डब्ल्यू टी आई इंडिकेटर है उधर आए हैं, ठीक है। उधर आने के बाद उधर एक टेम्परेचर सेंसिंग रेजिस्टेंस है। डब्ल्यू टी आई में जो सिटी रहता है टैरेट के साथ, वो सिटी कनेक्टेड होता है जो वाइंडिंग है उसके साथ कनेक्टेड होता है, टैरेट के अंदर ही रहता है, ठीक है। ये टैरेट क्या चीज़ है वो भी आपको दिखाते हैं। अब देखिए ये जो एक ट्रांसफार्मर है, इसका जो ये जो बॉटम पोर्शन दिख रहा है आपको, दिखा है, ये जो ये वाला जो ये जो बुशिंग दिख रहा है आपको, ये बुशिंग के बॉटम जो पोर्शन है मेटल पोर्शन हॉलो ऐसा पाइप करके उसको टैरेट बोला जाता है। उसके अंदर ही न्यूट्रल सिटी रहता है, आपको बाहर से नहीं देखने को मिलेगा। और इसका जो कनेक्शन है आउटसाइड से है, ये देखिए डब्ल्यू सी एस सी टी इसमें भी एक कनेक्टेड है, ठीक है। आपको मैंने बताया प्राइमरी साइड जो ब्लू फ्यूज आपको दिखाया मैंने, ये देखिए इधर दिखा रहा है, ठीक है। डब्ल्यू टी आई सी टी देखिए, ये सिटी का सेकेंडरी साइड, ये डब्ल्यू टी आई जो है इसमें आए हैं और इसमें एक टेम्परेचर रेजिस्टेंस है। वो सिटी सेकेंडरी में जो करंट फ्लो होगा प्राइमरी से स्टेप डाउन करके जो सिटी में जो सेकेंडरी साइड में जो करंट फ्लो होगा उसके लिए एक टेम्परेचर प्रोड्यूस होगा। उस टेम्परेचर को काम के लगा काम लगाते हैं वो टेम्परेचर ये जो रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस जो सेंसर एलिमेंट है उसके अंदर आते हैं, ठीक है। वो कैपिलरी ट्यूब और sensing bulb ऐसा कुछ है उसमें, उधर आते हैं और इसके साथ डायल गेज लगा रहता है। वो डायल गेज एक्चुअली आपको ये टेम्परेचर इंडिकेट इंडिकेट करते हैं। ऐसे डब्ल्यू टी I और ओ टी I काम करते हैं, ठीक है। और एक चीज़ आपको दिखाते हैं इसमें और कुछ आ, है। ये thirty one point five M B तीनों तीन नंबर ट्रांसफार्मर। इसमें देखिए चारों मार्कर स्विच है, ठीक है, एक दो तीन चार। इसमें S one, S two, S three, S four. ये जो एस वन एस टू है ये अलार्म के लिए है, ये अलार्म के लिए, ये एस टू है ट्रिपिंग के लिए, ठीक है। winding temperature है, इसके साथ चारों कनेक्टेड है, ठीक है। और इधर एस थ्री और एस फोर, ये एस वन एस टू है जो डब्ल्यू टी I alarm और डब्ल्यू टी I trip के लिए है, ठीक है। और एस थ्री एस फोर जो है वो पंप और फैन को कंट्रोल करने के लिए। एक्चुअली क्या है, जब भी ट्रांसफार्मर का टेम्परेचर बढ़ जाते हैं, ऑयल के लिए तो एक टेम्परेचर सेंसर है, वो टेम्परेचर कर देंगे, मगर बड़ा ट्रांसफार्मर में प्रोटेक्शन ज़्यादा रहता है, इसीलिए एस वन एस टू तो अलार्म और ट्रिप कॉन्सेप्ट तो उसमें है, उसके साथ साथ फैन और पंप इसमें जो कनेक्टेड है उसके साथ भी ये जुड़ा रहता है फैन और पंप के लिए, ठीक है। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं जो नॉलेज गैदर के रखा है वो आपको मैंने दे दिया आज, और भी डिटेल्स हैं तो बाद में वो आपको देखेंगे दे, देंगे। तो अभी मैं ये वीडियो ख़त्म करता हूँ, मैं फिर से लेकर आएंगे ऐसे कुछ नए वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।